नमस्कार दोस्तों, मैं विपिन कुमार मौर्य और मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल वी के chitrangan में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम एक सूरजमुखी का फूल बनाना सीखेंगे जो कि बहुत ही आसान तरीके के साथ, और यदि आप हमारे इस वीडियो को पूरा अंत तक स्टेप बाय स्टेप देखते हैं तो मैं hundred percent श्योर हूँ आप इस फूल को बनाना सीख जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, पेंसिल से पहले हम आपको समझाते हैं किस प्रकार से बनाना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक गोला बना लेना है इस प्रकार से, एक लंबा सा बिल्कुल एकदम गोल गोल सा हम गोला बना लेंगे। गोला बनाने के बाद जो इसकी कलियां होती हैं उनके लिए लाइनें बना लेंगे हम। तो दो लाइनें एकदम सीधी बनाएंगे जो कि लंबी रहेंगी। फिर हमें क्या करना है, इन लाइनों से आधे से थोड़ा अधिक लाइनें इधर बनानी है दो। फिर हमें क्या करना है, इस प्रकार से इसमें और लाइनें बना देनी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात बराबर निकालनी है जितनी हमने निकाली है। इस प्रकार से हम इसमें लाइनें बना लेंगे। फिर हमें क्या करना है, बहुत ही इजी वे है। यदि आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखेंगे, ध्यानपूर्वक देखेंगे तो क्लियर आप सूरजमुखी के फूल को बनाना सीखने वाले हैं, इसलिए ध्यानपूर्वक देखिए। तो इस प्रकार से हमें सबसे पहले एक आरेख बना लेना है। सबसे पहले एक गोला बनाना है, फिर इसमें बराबर सीधी लाइनें बना लेनी है। फिर अब हम इस पे काम करेंगे। तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस प्रकार से हम इस प्रकार से इसको सर्कल बना देंगे, इसका एक गोल जो बीच का भाग होगा सूरजमुखी का। फिर हमें क्या करना है, इस प्रकार से हम इसमें एक सी बनाएंगे और इस सी को इससे मिला देंगे। फिर इसमें दूसरी सी बनाएंगे इस प्रकार से और इसको भी इस प्रकार से मिला देंगे। फिर यहाँ पर भी हम इसी प्रकार से एक सी ऐसे बनाएंगे और दूसरी सी कुछ इस शेप में लाके इसको मिला देंगे। सेम वही स्टेप सभी पत्तियों में हमें करना है। इस प्रकार से हम बनाकर बनाते हुए चले जाएंगे आराम से। इस प्रकार से सेम वही स्टेप, कुछ नहीं करना है, सेम वही प्रक्रिया जो है हमें अपनाना है और इस प्रकार से हम बना देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें दूसरी पत्तियां बनाएंगे। तो दो पत्तियों के बीच हम कुछ इस प्रकार से वी बनाते हुए चले जाएंगे। कुछ इस प्रकार का वी का शेप रहेगा, ये ध्यान रखना है।
आप बहुत ही आसान तरीके के साथ सूरजमुखी को, के फूल को बनाना सीख सकते हैं। अब बीच के पार्ट को हम इसमें और छोटा-छोटा कर लेंगे और इसमें बारीक बारीक सी बिंदियाँ रख देंगे, इसमें भी रख देंगे इस प्रकार से। अब हमें क्या करना है, हल्का हल्का बारीक बारीक इसमें इस प्रकार शेडिंग दे दे देनी है, हल्की हल्की इस प्रकार से। अगर हम पेंसिल से बनाएंगे तो पेंसिल से देंगे, अगर इसको हम कलर करते हैं तो कलर करने के बाद ऑरेंज कलर से इस शेडिंग को हम देंगे। इन पत्तियों में हल्की हल्की शेडिंग बाहर से अंदर की तरफ, क्योंकि ये नीचे की तरफ मुड़ी होंगी तो इन पे छाया पड़ेगी हल्की हल्की, उनको दिखाने के लिए हम यहाँ हल्की हल्की शेडिंग शेडिंग देंगे। जितनी बारीक शेडिंग दे पाएँ उतना ही अच्छा लगेगा। इस प्रकार से ये हमारा सूरजमुखी का फूल जो है बन गया। अब इसकी हम पत्तियां बनाएंगे और डंठल बनाएंगे। सूरजमुखी का जो डंठल होता है वो हल्का सा मोटा होता है और जो इसकी पत्तियां ऊपर की होती हैं वो थोड़ी सी छोटी होती हैं। तो एक लाइन हम यहाँ से पत्ती के लिए निकाल लेंगे, ठीक है। और इसको कुछ इस प्रकार से हम बारीक बारीक कांटे से बनाते हुए चले आएंगे और यहाँ पर इस प्रकार से गोल करते हुए बारीक बारीक कांटे बनाते हुए चले जाएंगे और इस प्रकार से छोड़ देंगे। बहुत ही आसान तरीका है। और यहाँ पर इस प्रकार से इसमें इसकी सिराएँ बना देंगे और इनमें थोड़े से बारीक इस प्रकार से कांटे बना देंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से। ये हमारी इसकी पत्ती बन करके तैयार हो गई। थोड़ा सा डंठल को हम और नीचे लेंगे और यहाँ पर इसकी एक छोटी सी और पत्ती बना लेंगे। तो इसको नीचे की गोल रहेगी, इस प्रकार से एक जे बना देना है और इसको सीधा इस प्रकार ला के सी की तरह मिला देना है और इसमें बारीक बारीक से हल्के हल्के कांटे दिखा देने हैं, इधर भी दिखा देंगे हम इस प्रकार से। अब इसमें इसकी सिराएं और इस प्रकार से एक सिराएं, बारीक सिराएं आप सबसे पहले इसको पेंसिल से बनाएं और इस प्रकार से हम यहाँ पर इसका कट बना देंगे और ये हमारा सूरजमुखी का सुंदर फूल बन करके तैयार हो गया। यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। यदि आपको कुछ अलग सीखना है, कुछ अन्य टॉपिक पर वीडियो बनाना है तो आप नीचे कमेंट करके सजेस्ट करें हमें। धन्यवाद।